Good morning everybody, कैसे हैं आप सभी? एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जैसा कि आपको पता है कि RRB JE का जो notification डेट है वो आ चुका है। And the one thing is that कि बहुत सारे बच्चे प्रिपरेशंस करने की सोच रहे हैं कि कैसे करना है कैसे नहीं करना है। तो बहुत सारे दिमाग में क्वेश्चंस थे, तो उसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि एग्जाम का पैटर्न क्या है, वेटेज क्या है, उसके बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो हमें पढ़ाई में आसानी रहेगी। जैसे आप अभी अपने एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो यदि आप दोनों को साथ में कर रहे हैं तो उनमें से कौन कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो सेम है और कौन कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो अलग हैं, उनके लिए आपको अलग से एफर्ट्स मारने पड़ेंगे। तो वो चीज़ों को हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। Now discuss RRB JE 2024 subject wise weightage. यदि मैं बात करूं सबसे पहले कि पेपर का पैटर्न कैसा रहेगा, तो कुल मिला के आपको डेढ़ सौ क्वेश्चंस मिलते हैं। One fifty, one fifty questions in two, in two hours ये आपको मिलते हैं, जिसमें टेक्निकल एबिलिटीज, यदि आप सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल से हैं तो आपको हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे। पांचवा टॉपिक है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री पंद्रह नंबर का, जनरल अवेयरनेस आता है पंद्रह नंबर का, बेसिक इन्वायरमेंट आता है दस क्वेश्चंस एंड बेसिक कंप्यूटर आता है दस क्वेश्चंस। ये सारे सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो कुल मिला के ये है कि सौ क्वेश्चंस आपके टेक्निकल के और पचास क्वेश्चन आपके नॉन टेक वाले पार्ट के भी आ जाते हैं, जिसमें कंप्यूटर भी एक बड़ा रोल प्ले करता है। Now will discuss कि यदि आप CIVIL ENGINEERING से हैं तो उनमें कौन कौन से टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस आए हैं। मैं आपको आगे जाके इसके जो पेपर हैं जो दो हज़ार उन्नीस में हुए थे बीस में, उनका जो पेपर है वो करवाऊंगा। मेनली आपको वन लाइन क्वेश्चंस ज़्यादा मिलते हैं RRB JE में, और मैक्सिमम क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा आए हैं वो बीएमसी से आए हैं। ध्यान रखेंगे यदि आप इसको SSC JE से कंपैरिजन करें तो बीएमसी में बिल्डिंग मटेरियल कंस्ट्रक्शन में बीएम वाला जो पार्ट है वो सिर्फ सिविल में आता है आपका एसएससी में, लेकिन यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वाला पार्ट भी बड़ा रोल प्ले करता है। जैसे क्वेश्चंस आपके ग्लास के भी मिलेंगे, क्वेश्चंस आपको इंसुलेटिंग मटेरियल के भी मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलते हैं जो कहीं ना कहीं एसएससी में नहीं आते हैं, लेकिन जो आता है एसएससी में वो तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। डिफरेंट टाइप के मटेरियल्स, चाहे ब्रिक हो, ब्रिक मशीनरी हो, सीमेंट हो, कंक्रीट हो, चाहे आपका टिम्बर हो, उन सभी से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए हैं। दूसरा हम बात करते हैं सोम। इसमें जो स्ट्रक्चर वाला पार्ट है, चाहे वो आपके पास डिस्प्लेसमेंट मेथड हो, चाहे वो आपके पास स्टिफनेस मेथड हो, चाहे वो आपके पास स्लोप डिफ्लेक्शन मेथड हो, उससे काफी क्वेश्चन एग्जाम में बने हैं और सोम से भी क्वेश्चंस बनते हैं। दोनों मिला के 14 क्वेश्चंस आए थे। बात करते हैं एयरपोर्ट, रनवे के बारे में क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, ठीक है, रनवे या फिर जो एयरक्राफ्ट आप पढ़ रहे हैं उसके बारे में क्वेश्चंस आते हैं। हाईवे रेलवे से नाइन क्वेश्चंस, तो ये वाला टॉपिक भी एक बड़ा रोल प्ले करेगा। बात करते हैं इन्वायरमेंट और एयर पोल्यूशन। ये इन्वायरमेंट एयर पोल्यूशन उस इन्वायरमेंट से अलग है, उसमें बेसिक इन्वायरमेंट की अंडरस्टैंडिंग पूछी जाएगी जो चल रहा है इंडिया के अंदर, वर्ल्ड के अंदर। यहाँ पे CIVIL ENGINEERING से रिलेटेड क्वेश्चन आए थे, वो आपके सात क्वेश्चंस थे। बात करते हैं सॉइल, बड़ा वेटेज नहीं रहा इसमें, आठ क्वेश्चन ही आए थे। एस्टिमेशन से आठ क्वेश्चन आए थे, आरसीसी से सात क्वेश्चन आए हैं और स्टील से छह क्वेश्चन आए हैं।
ठीक है, बात कर लेते हैं स्टील से छह क्वेश्चंस आए हैं, फ्लूइड से पाँच क्वेश्चन आए हैं, सर्वे का काफी कम वेटेज रहा है इसमें। Engineering drawing very very important ये वाला टॉपिक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग से क्वेश्चंस आते हैं, पेंसिल के ऊपर, पेंसिल का डायमेंशंस, प्रोजेक्शंस के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। बात करते हैं ऑटोकेड, दो क्वेश्चंस, इरिगेशन तीन क्वेश्चन। बात करते हैं कि यदि आपको दोनों पढ़ाई इंटीग्रेटेड करनी है, चाहे वो RRB JE की हो चाहे SSC JE की हो, तो आपको अलग से क्या पढ़ना पड़ेगा। एक तो आपका जो नॉन टेक वाला पार्ट है वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री हो, बेसिक एनवायरनमेंट हो या फिर कंप्यूटर वाला पार्ट है, उसके क्वेश्चंस आते हैं और वो आपको मेरिट में ऊपर लेके जाएगा यदि आपने उसको अच्छे से पढ़ाई करी होगी। दूसरा टेक्निकल की बात करूं तो टेक्निकल में एयरपोर्ट नहीं पढ़ते हैं आप एसएससी के लिए, स्ट्रक्चर नहीं पढ़ते हैं एसएससी के लिए मोर एंड लेस। बात करेंगे बिल्डिंग मटेरियल में कंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ते हैं आप। तीसरा आप इंजीनियरिंग ड्राइंग नहीं पढ़ते हैं इसमें, इंजीनियरिंग ड्राइंग एंड ऑटोकैड ये सब नहीं पढ़ते हैं। और जो बच्चे टॉपिक्स हैं वो सारे आप कवर करते हैं in the case of SSC JE. तो यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं कि कोई भी कोर्स आपने परचेज कर रखा है तो इसको दिमाग में साथ लेके चले कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं उसका वेटेज क्या है। मैं आपको टेस्ट पेपर भी कंप्लीट कराऊँगा कि भाई क्वेश्चंस एक्चुअली आते कैसे हैं, क्योंकि उससे आपको ये आइडिया रहेगा कि जो आने वाला पेपर होगा उसमें क्वेश्चंस कैसे आएँगे। ठीक है, तो मैंने आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दे दी है इसके बारे में कि भाई कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इसमें आप देख सकते हैं। अब आप, आप बोलेंगे सर आप बिल्डिंग मटेरियल बढ़ाते रहते हैं, बिल्डिंग मटेरियल का वेटेज देखो कितना है, बाईस क्वेश्चन है। यदि आपको डेढ़ सौ में से बाईस क्वेश्चन मिल जा रहे हैं, यही बहुत आपका वारा नियारा कर देगा यदि आपने इसको ढंग से पढ़ाई करी होगी तो। तो वो बहुत काफी इंपॉर्टेंट है कि जो आप मान लो कि आप इरिगेशन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और इरिगेशन के दो से तीन क्वेश्चन ही आए, तो फिर क्या फायदा उस चीज़ को। तो उससे तो अच्छा ये है कि आप अपने उन पार्ट पे ज़्यादा काम करें जिनके क्वेश्चंस ज़्यादा आए हैं, चाहे वो सॉइल हो, चाहे वो एस्टिमेशन हो, चाहे वो आप बीएमसी हो, चाहे वो फॉर्म एंड स्ट्रक्चर वाला पार्ट हो। ठीक है गाइस, तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे तो चीज़ें ज़्यादा बेटर तरीके से आपके लिए हो जाएँगी। ठीक है, साथ में हम बात कर लेते हैं कि जो बच्चे हमसे पढ़ना चाहते हैं हमारे कोर्स के अंदर वो पढ़ सकते हैं। इसमें आपको टू थ्री डबल नाइन का कोर्स मिल रहा है With Book, इसकी वन ईयर की वैलिडिटी है। मैक्सिमम आपका पहले एसएससी का syllabus प्री प्लस मेंस का यहाँ पे कंप्लीट किया जाएगा। जो बचे हुए टॉपिक्स हैं वो आपके RRB JE के लिए पढ़ाए जाएँगे। नेक्स्ट बात करते हैं, विदाउट बुक में आपको वन ट्रिपल नाइन का पड़ेगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन आपको ये देनी है कि जो यूट्यूब की क्लास चल रही है यूट्यूब की, उस क्लास में थोड़ा सा तब्दीली है। यूट्यूब जो क्लास चलेंगी उसमें हम सॉइल कर रहे थे, तो सॉइल का लेक्चर नंबर थ्री हम करेंगे। पीएम की जगह अब नाइन ए एम क्लास हुआ करेगी। सुबह नौ बजे ही हम क्लास को कंप्लीट कर दिया करेंगे, उससे आपका पूरा दिन बच जाएगा। और शाम के टाइम में आ, हम हमारे पास अभी टाइम की थोड़ी कमी है, तो सुबह ही सुबह नौ बजे से दस बजे तक हम चीज़ों को कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है गाइस, और आप सबने टेस्ट नहीं दिया है तो टेस्ट नंबर थ्री को दीजिए। टेस्ट नंबर थ्री का एनालिसिस मैं जल्दी आपके यूट्यूब पे कराऊँगा। ठीक है, टेस्ट नंबर थ्री आप दीजिए, जिसमें हमने मान भाई आपका जो सॉइल है, सर्वे है और बीएमसी है, ये आपका ढंग से कंप्लीट हो चुका है, तो इसके कहीं से भी क्वेश्चंस आ जाएँ आप कर देंगे। और इसी के हमने टेस्ट लिए थे तीन, तो तीन टेस्ट आपने बेटर तरीके से दिए होंगे, नहीं दिए तो दे दीजिए। Ever Exam के जो ऐप है उसमें फ्री में मिल रहे हैं, सेवेंटी फाइव डेज के चैलेंज के अंदर इसको कंप्लीट किया जा रहा है। और नए सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहे हैं सेवेंटी फाइव डेज के चैलेंज के लिए, उसमें आपका इन्वायरमेंट स्टार्ट हो रहा है, हाईवे स्टार्ट हो रहा है, इरिगेशन स्टार्ट हो रहा है। तो जो बच्चों छूट गया है पहले वाला उसको आप छोड़ दीजिए, अभी आने वाले टॉपिक्स को कवर करिए साथ साथ, बीच में आपको टाइम मिलेगा तो जो बच्चे टॉपिक आपके बच गए हैं उनको आप कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो यूट्यूब की जो क्लास है वो सुबह नौ बजे हुआ करेगी डेली, जिससे हम चीज़ों को टाइम से कंसिस्टेंट के बिहाफ पे कर सकें, ठीक है। क्योंकि कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है, चाहे पढ़ने हो चाहे पढ़ाने में। यदि आप यूट्यूब से पढ़ना चाहते हैं तो आपको रोजाना आना पड़ेगा और हमको भी रोज़ पढ़ाना पड़ेगा यूट्यूब पे, ठीक है गाइस। मिलते हैं फिर आपकी नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय। और कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए RRB JE के रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।